नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं ब्रांड स्ट्रेटजीज़ के बारे में कि बहुत सारी कंपनीज, बहुत सारे ब्रांड्स किस तरह से अपनी strategy को डिज़ाइन करती हैं ताकि लोगों तक उनकी इंफॉर्मेशन आसानी से पहुंच सके। बड़े बड़े ब्रांड्स तो बहुत पैसा खर्च करके ये काम करते हैं, पर आज मैं आपको बताने वाला हूं बिना पैसा खर्च किए आप किस तरह से अपने बिजनेस को आसानी से प्रमोट कर सकते हैं। सबसे पहली जो एडवर्टीजमेंट है, मार्केटिंग strategy है, brand strategy है, that is organic branding. कैसे आप ऐसा क्या करें कि ऑर्गेनिकली लोग आपके Brand को प्रमोट करना शुरू करें। यूएसपी बेस्ड Branding, आपकी ऐसी क्या यूएसपी हो जिसकी वजह से लोग आपको एडवर्टाइज करें और आपके प्रोडक्ट को पसंद करना शुरू करें। और वायरल मार्केटिंग हम कैसे करें ताकि लोग आपकी वीडियो को, आपकी इन्फॉर्मेशन को, आपके क्रिएटिव्स को, आपके कंटेंट को एडवर्टाइज करें, प्रमोट करें। तो इस बारे में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ऑर्गेनिक Branding की, कि ऐसा क्या किया जाए कि ऑर्गेनिकली लोग आपको, आपकी इन्फॉर्मेशन को शेयर करें। अभी हम लोग एक ट्रेड फेयर में गए थे, India international trade fair IITF, और वहाँ पर उन्होंने अपना पूरा आईआईटीएफ का एक लोगो लगाया हुआ था। एक तरह से एक्रेलिक शीट का बना हुआ डिज़ाइन, लाइट बेस्ड लोगो बनाया हुआ था और लोग वहाँ पर सेल्फी पॉइंट की तरह से फ़ोटो क्लिक कर रहे थे, जिससे आईआईटीएफ का एडवर्टाइजमेंट लोगों ने सोशल मीडिया पर किया। यही बात मैं बात करता हूँ, मेरे एक फ्रेंड है, उनकी कंपनी है हेनरिक। वो जब भी कोई इवेंट, जब भी कोई प्रोग्राम, जब भी कोई गेम ऑर्गेनाइज करते हैं तो वो इस तरह का अपना लोगो लगाते हैं, जिसकी वजह से लोग वहाँ पर जब फोटोग्राफ्स क्लिक करते हैं या जनरली फोटोग्राफ्स भी जो इवेंट की होती है वहाँ पर उनकी Branding होना शुरू हो जाती है। संग्राम सिंह एक इंटरनेशनल प्लेयर हैं और मैं भी यहाँ पर था, तो हम लोगों को वहाँ इन्वाइट किया। तो जितने सेलिब्रिटीज़ आते हैं वो भी अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर उन फोटोग्राफ्स को शेयर करते हैं। ठीक इस तरह से लोकल के नाम से कनॉट प्लेस सीपी में एक रेस्टोरेंट है, तो हर सिटिंग एरिया के पास उन्होंने अपना लोकल Brand का जो लोगो है वो लगाया हुआ है, जिसकी वजह से जब लोग वहाँ फोटो क्लिक करते हैं तो वो वायरल होना शुरू हो जाती हैं। इसके अलावा आ, मैं एक टॉक शो पर गया था, जोश टॉक शो। तो जोश जो टॉक शो है वो भी एक तरह से सेल्फी पॉइंट बनाते हैं जहाँ पर लोग अपने फोटोग्राफ्स क्लिक करते हैं और यहाँ पर वो बड़े बड़े Brand से एडवर्टीजमेंट एंड स्पॉन्सरशिप लेते हैं, जैसे आईटीसी और भी कई ऐसे ब्रांड्स हैं जिनसे वो स्पॉन्सरशिप लेते हैं। और जब लोग ये इमेजेस अपने सोशल मीडिया हैंडल पर शेयर करते हैं, जिसकी वजह से उनको भी एक प्रमोशन मिलती है। ठीक उस तरह से हरियाणा अगर हम जाते हैं तो रास्ते में पड़ता है मुरथल, और मुरथल में एक रेस्टोरेंट है गरम धर्म, धर्मेंद्र की पूरी थीम पर बना हुआ और शोले से रिलेटेड और धर्मेंद्र से की मूवी से रिलेटेड बहुत सारे वहाँ एक तरह से क्रिएटिविटी वहाँ की हुई है। जैसे शोले मूवी का जो ये बुलेट था, जय वीरू की बुलेट, वो वहाँ पर लगी हुई है और पीछे गरम धर्म का लोगो है। तो लोग जाते हैं, सेलिब्रिटीज़ वहाँ जाते हैं, स्टार्स वहाँ जाते हैं, ब्यूरोक्रेट्स वहाँ जाते हैं, ऑफिसर्स वहाँ जाते हैं, कोई भी जाते हैं वहाँ पिकनिक के रूप में, वहाँ पर फोटो अपनी क्लिक करते हैं एक मेमोरी के रूप में और सोशल मीडिया पर शेयर करते हैं। तो ऑर्गेनिकली लोग इस तरह से उस Brand को प्रमोट करना शुरू करते हैं। मैं और मेरे फ्रेंड की फैमिली भी वहाँ पर गई थी, तो हमने भी वहाँ पर एक फ़ोटो क्लिक किया और अपने सोशल मीडिया पर उसको शेयर किया। तो ये तरीका है कि ऑर्गेनिकली लोग आपके Brand को प्रमोट करना शुरू करें। और कुछ लोग उनके पास ऐसा कोई यूएसपी नहीं है, ऐसा कोई प्रोडक्ट नहीं है, तो वो क्या करते हैं, वो इस तरह के सुवेनियर या स्टैचूज़ बनाते हैं जिसकी वजह से लोग वहाँ पर अपने फोटोग्राफ्स खिंचवाते हैं। रामोजी फिल्म सिटी में एक ये छोटा हनुमान, छोटा भीम का एक स्टैचू बना हुआ है जहाँ पर लोग फोटो क्लिक करते हैं। एक मॉल के बाहर एक एविएटर का पूरा यहाँ पर एक स्टैचू बना हुआ है जिसकी वजह से लोग वहाँ पर क्लिक करते हैं और सोशल मीडिया पर शेयर करते हैं। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें ना यूएसपी बेस्ड होती हैं, यूएसपी भी होती हैं और ऑर्गेनिक भी होती हैं। वो क्या होती हैं, जैसे एक रेस्टोरेंट बना हुआ है दिल्ली में और उस रेस्टोरेंट का नाम है रनवे रेस्टोरेंट, और वो रेस्टोरेंट क्या है, एक ख़राब एरोप्लेन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से परचेज कर लिया और उसके अंदर रेस्टोरेंट डिज़ाइन कर दिया। तो लोगों को क्या लगता है कि भाई एक यूएसपी है कि हम हवाई जहाज़ में बैठकर लंच कर रहे हैं, डिनर कर रहे हैं, ब्रेकफास्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर एक यूएसपी बन गई कि यहाँ पर इनके जितने भी रेस्टोरेंट्स बने हुए हैं वो सब एरोप्लेन के अंदर बने हुए हैं। यहाँ तक कि वहाँ पर जो वेटर हैं, जो सर्विंग स्टाफ है, वो भी सब एक एयर होस्टेस के यूनिफॉर्म में होते हैं। तो ये एक यूएसपी है जिसकी वजह से लोग इसको पसंद करते हैं और ऑर्गेनिकली अपने सोशल मीडिया हैंडल्स पर इसको शेयर करते हैं, जिससे इनको एक ऑर्गेनिक प्रमोशन मिलती है। तो आप भी अपने बिजनेस में ऐसा कुछ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका कोई स्टोर है, शोरूम है, किस तरह का ऑफिस है, तो वहाँ पर आप सेल्फी पॉइंट डिज़ाइन कर सकते हैं। जैसे हम भी अपने जितने भी ट्रेनिंग प्रोग्राम, वर्कशॉप्स होती हैं उनमें सेल्फी पॉइंट डिज़ाइन करते हैं और ब्रांड स्पॉन्सरशिप भी लेते हैं। बहुत सारे अलग अलग ब्रांड्स हमें स्पॉन्सरशिप देते हैं और ये फोटोग्राफ्स जो भी वहाँ सेल्फी पॉइंट पर आता है वो फोटो क्लिक करके सोशल मीडिया पर शेयर करता है, जिससे हमें एक सोशल प्रमोशन भी मिलती है, ऑर्गेनिक प्रमोशन मिलती है। तो ये यूएसपी भी है, क्योंकि अगर आपके सेल्फी पॉइंट पर आपके ब्रांड, आपके प्रोडक्ट या आपकी सर्विस से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है तो उसको उससे भी आपको एक बेनिफिट मिलने वाला होता है। इसके अलावा आपने देखा कि बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पर ना वो खुद कुछ नहीं कर रहे हैं, लेकिन फिर भी वो वायरल हो गए हैं। कैसे? उसको हम कहते हैं वायरल इन्फ्लुएंसर बेस्ड एडवर्टीजमेंट। मतलब बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स होते हैं, उनको अगर कोई चीज़ पसंद आती है, कोई आपकी यूएसपी लगती है, तो उसको वो रिकॉर्ड करते हैं, अपने प्लेटफॉर्म पर शेयर करते हैं, जिसकी वजह से वो वीडियोस वायरल होना शुरू हो जाती हैं। अभी कुछ दिन पहले आपने देखा कच्चा बादाम के नाम से, कच्चा बादाम से गाना बहुत फेमस हुआ, उसके बाद उस पर एल्बम भी आई। लेकिन ये फेमस कैसे हुआ? ये व्यक्ति तो पिछले 10-12 साल से कच्चा बादाम इसी गाने को बनाकर, इसी गाने को गाकर बेच रहा था, लेकिन एक इन्फ्लुएंसर ने देखा कि एक व्यक्ति एक बिल्कुल यूनिक स्टाइल में मूंगफली बेच रहा है। कच्चा बादाम जो आसाम में बोलते हैं, जो उनकी सिटी में बोलते हैं, वो बादाम जो बोलते हैं वो मूंगफली को बोलते हैं कच्चा बादाम। तो ये तो पिछले 10-12 साल से ये गाना गा रहा था गलियों में घूमता हुआ, लेकिन एक इन्फ्लुएंसर ने इसको रिकॉर्ड किया, इसकी यूएसपी को रिकॉर्ड किया, वो वायरल हुई और उसके बाद कोलैबोरेशन के माध्यम से बहुत सारे लोग उनसे कांटेक्ट करने लगे और ये व्यक्ति एक तरह से सेलिब्रिटी बन गया। और आज बहुत सारे यूथ इस गाने पर डांस करते हैं। मैं पूरे मतलब बहुत अच्छे से बता सकता हूँ कि शायद आपके आसपास का कोई व्यक्ति भी ऐसा ज़रूर होगा सोशल मीडिया पर इस गाने पर डांस कर रहा होगा। क्यों? क्योंकि वो चाहता है कि इस गाने के साथ वो भी वायरल हो जाए। एक मैंने न्यूज़ देखा था, हु इज़ कच्चा बादाम वायरल गर्ल, कौन है इनमें से कच्चा बादाम वायरल गर्ल? अगर आपको पता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। हर लड़की ने, हर फिल्म स्टार ने, हर एक्टर ने, बहुत सारे फॉरेनर्स ने इस पर डांस करना शुरू किया और ये गाना एक तरह से वायरल हो गया। तो आपकी यूएसपी क्या है, आप वायरल कैसे होते हैं और किस इन्फ्लुएंसर्स के थ्रू आप अपने आप को प्रमोट करने का मौका देते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अभी थोड़े दिन पहले एक गाना और वायरल हुआ था, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे। तो ये क्या है, बादशाह को पसंद आया, उसने रिकॉर्ड किया, वो वायरल हो गया। इसके अलावा बाबा का ढाबा, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जो वायरल हो जाते हैं बहुत जल्दी, है ना। इसके अलावा मैं बात करूं, बहुत सारे लोगों की यूएसपी होती है, मतलब उनके जैसा काम कोई और नहीं कर रहा। काम तो उनके जैसे बहुत सारे लोग कर रहे हैं, पर उनके तरीके की तरह कोई काम नहीं कर रहा। जैसे आप ट्रेन में जाते हैं तो कहीं भी आपने देखा बहुत सारे लोग बहुत सारी चीज़ें बेच रहे होते हैं, कोई मूंगफली बेच रहा है, कोई चना बेच रहा है, कोई आइसक्रीम बेच रहा है, कोई छोटी मोटे डुप्लीकेट ऑर्नामेंट्स बेच रहा है, पर्स बेच रहा है, टॉयज़ बेच रहा है। तो ये व्यक्ति भी आशुतोष दुबे, ये भी ट्रेन में बहुत सारा सामान बेचता है, पर्स है, मोबाइल कवर है, चेन है, पेन है, छोटे छोटे टॉयज़ हैं, ये सारी चीज़ें बेचता है। लेकिन इसकी यूएसपी क्या है? इसकी यूएसपी कि इसके बेचने का स्टाइल बिल्कुल डिफरेंट है। ये एक तरह से कविताएं बोलता है, ये एक तरह से डायलॉग्स बोलता है, एक तरह से कॉमेडी बेस्ड पर बोलता है ना, जिसकी वजह से ये वायरल होने लग गया। और जब वायरल हुआ तो ये समझ गया, देखिए वायरल हो जाना और वायरल हो जाने के बाद उससे एनकैशमेंट कर लेना, ये दोनों अलग बातें हैं। ये व्यक्ति अपनी यूएसपी की वजह से वायरल हुआ और वायरल होने के बाद इसने खुद का अपना यूट्यूब चैनल बनाया, आशुतोष दुबे, और आज तीन लाख चौरासी हज़ार सब्सक्राइबर्स के यूट्यूब चैनल पर है और एक डेढ़ लाख रुपए महीने तो सिर्फ यूट्यूब से ही कमाता है। ऐसी ही एक सोडा सोडा की दुकान तो आप पूरे इंडिया में क्या पूरे भारतवर्ष में सब जगह देख लेंगे, लेकिन एक व्यक्ति सोडा बनाने की जो उसकी यूएसपी है ना वो बिल्कुल डिफरेंट है। सोडा बॉटल खोलने का जो स्टाइल है बिल्कुल डिफरेंट है। आप यूट्यूब पर सर्च कीजिएगा सोडा सेलर, ठीक है ना, ट्रेन सेलर, तो ट्रेन में बेचने वाला व्यक्ति है, इनको जब आप सर्च करेंगे तो आप देखेंगे इनकी यूएसपी है। अब आपको क्या करना है, आपको ये सर्च करना है कि आपकी ऐसी कौन सी यूएसपी है, आपके अंदर कौन सा ऐसा सेलिंग यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन है जिसकी वजह से लोग आपको प्रमोट करना शुरू करें, चाहे वो ऑर्गेनिकली हो, चाहे वो इन्फ्लुएंसर्स के थ्रू हो, चाहे वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के थ्रू हो, कैसे लोग आपको शेयर करें। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये सारी एग्जाम्पल जो मैंने आपको दी है ना, इससे समझ में क्या आता है। इसे समझने की बात यह है कि अब हम क्या करें कि हम भी फेमस हों। तो फाइंड योर यूएसपी। आप सबसे पहले ये देखें कि आपकी यूएसपी क्या है। USP stands for unique selling proposition. ऐसी कौन सी अद्वितीय बात है, कौन सी यूनिक बात है जो आपके अंदर है जिसकी वजह से आप अपने आप को प्रमोट कर सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल मैंने आपको बताया, हरिद्वार में तो बहुत सारे रेस्टोरेंट है, लेकिन वहाँ पर एक रेस्टोरेंट है चोटी वाला, और वहाँ पर एक व्यक्ति पूरे चोटी वाला पूरा यूनिफॉर्म में बना हुआ है और वहाँ पर वो थाली बेच रहा है, जिसकी वजह से वो वायरल हो जाता है। उसकी यूएसपी है। फाइन। आप कराची बेकरी की अगर बात करेंगे, कराची बेकरी का जो फ्रूट बिस्किट है वो उसकी यूएसपी है। तो आपकी यूएसपी क्या है, अपनी यूएसपी फाइंड आउट करें और उसके आधार पर अपने आप को फेमस करें। दूसरा, जैसे एमबीए चाय वाला, एमबीए चाय वाला भी आपने देखा होगा, आजकल बहुत फेमस हो रहा है। अब इसकी यूएसपी क्या है? चाय तो सभी बना रहे हैं, तो इसकी यूएसपी क्या है? इसकी यूएसपी ये है कि इसने ऐसे अपने नाम को नाम को रखा है कि लोग सोचते हैं अच्छा एमबीए पढ़ा लिखा व्यक्ति चाय बेच रहा है तो चलो चाय ट्राई करते हैं, है ना। तो एमबीए चाय वाला नाम ही इसकी यूएसपी है और ये बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस बनाता है, वायरल वीडियोस करता है, जिसकी वजह से लोग इसको फेमस मानते हैं। मेक सम क्रिएटिविटी, कुछ ना कुछ ऐसी क्रिएटिविटी करें। एक क्रिएटिविटी हमने भी की थी। हमने क्या किया था कि हम जब हमने ट्रेड एग्जीबिशन में, ट्रेड फेयर में हमने पार्टिसिपेट किया था, तो उस एग्जीबिशन में हमने एक स्टैचू खड़ा किया और उस स्टैचू के अंदर गर्दन नहीं थी, वहाँ पर वो केक लेकर खड़ा हुआ था और केक के नीचे हमारी कंपनी का Brand लगा हुआ था, जिसकी वजह से लोग वहाँ गर्दन लगाकर अपना फोटोग्राफ खिंचवा रहे थे और सोशल मीडिया पर शेयर कर रहे थे, जिससे बहुत बड़ा प्रमोशन हम लोगों को मिला। कई लाख लोगों ने वहाँ पर फोटो क्लिक किया और सोशल मीडिया पर शेयर किया। क्यों? क्योंकि लोग शेफ के रूप में अपने आप को देखना चाहते हैं। चेन्नई एक्सप्रेस में जो शाहरुख खान के साथ में एक एक्ट्रेस है, उसके साथ का गर्दन कटा हुआ एक सीन था जिसमें लोग वहाँ पर फोटो रख के खिंचवा रहे थे। आपने देखा था बहुत सारे जिम के बाहर बॉडी बिल्डर का एक स्टैचू बना होता है, उसमें गर्दन नहीं होती, लोग अपनी गर्दन लगाते हैं और फोटो वहाँ खिंचवाते हैं। तो ये क्या है, आपकी क्रिएटिविटी क्या है, आप कैसे काम करते हैं। उसके अलावा डिज़ाइन फॉर ऑर्गेनिक Branding, कुछ ना कुछ ऐसी डिज़ाइनिंग करें, चाहे आप स्टैचू के माध्यम से, अपने प्रोडक्ट के माध्यम से, सैंपल के माध्यम से। मैंने बताया था अपनी एक पिछली वीडियो में कि नेपाल में एक व्यक्ति जलेबी बनाता था, तो मेरे फादर साहब ने देखा, मेरे फादर का स्वीट शॉप था, तो उन्होंने देखा कि इसकी जलेबी बिक नहीं रही, तो उन्होंने एक बहुत बड़ी जलेबी बनाकर डंडे पर वहाँ पर टांग दी और लोग वहाँ से निकलने लगे और जलेबी उसका उसकी सेल बढ़ने लगी। वो बाद में बोला कि बाबूजी मैं आपका बहुत धन्यवाद करता हूँ, आपने एक यूनिक तरीका मुझे बताया Branding करने का, है ना। कोलैबोरेट विद इन्फ्लुएंसर। अगर आपके पास कोई यूएसपी नहीं है, आपके पास कोई क्रिएटिविटी नहीं है, आपके पास ऐसा कोई तरीका नहीं है कि आप ऑर्गेनिक Branding कर सकें, तो आप कोलैबोरेट कर सकते हैं किससे, इन्फ्लुएंसर से। और इन्फ्लुएंसर्स वो लोग होते हैं जिनको लोग जानते हैं, पहचानते हैं, पसंद करते हैं, उनकी बात पर अमल करते हैं। तो आज बहुत सारी कंपनीज जिनकी अपनी खुद की कोई यूएसपी नहीं है, वो क्या करती हैं, वो इन्फ्लुएंसर से कांटेक्ट करती हैं और उनसे अपने बिजनेस को प्रमोट कराती हैं। और यदि आपके पास यूएसपी भी है, क्रिएटिविटी भी है, ऑर्गेनिक काम करने का तरीका भी है और आप इन्फ्लुएंसर से कांटेक्ट करते हैं, तो आपको ज़्यादा अच्छा प्रमोशन मिलता है। दूसरे लोगों की ऑडियंस भी आपको जानना शुरू कर देती है। आज बहुत सारे यूट्यूबर्स आपस में कोलैबोरेशन करते हैं, एक दूसरे के चैनल्स पर जाते हैं। क्यों जाते हैं? ताकि उनके चैनल की ऑडियंस तो उन्हें जानती है, अन्य चैनल की, दूसरे चैनल की ऑडियंस भी उनको जान सके, इसीलिए लोग कोलैबोरेशन करते हैं। बहुत सारे कॉमेडियंस हैं वो कोलैबोरेशन करते हैं, स्टैंड अप कॉमेडियंस हैं वो कोलैबोरेशन करते हैं, ब्रांड्स हैं आपस में कोलैबोरेशन करते हैं। तो ये तरीके हैं जिससे आप भी अपने बिजनेस को आसानी से एडवर्टाइज कर सकते हैं, प्रमोट कर सकते हैं। यदि इससे संबंधित, Branding से संबंधित आपके मन में कोई भी प्रश्न है कि आपके प्रोडक्ट को कैसे एडवर्टाइज किया जाए, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर अपने प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन ज़रूर दें, ताकि हम भी आपको आइडिया दे सकें कि कौन सी ऐसी क्रिएटिविटी है जो आपको वायरल कर सकती है। फाइन, तो आपके मन में यदि कोई भी प्रश्न हो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। मेरा कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।